हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे कक्षा आठ की WORKSHEET नंबर बारह, जो कि 26 अगस्त 2021 की WORKSHEET है और आज का विषय है विज्ञान। और आज जो हम टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं वो टॉपिक है सूक्ष्म जीव। तो चलिए शुरू करते हैं। यदि आपका सर्दी के मौसम में आम खाने का मन हो रहा है या गर्मी के मौसम में स्ट्रॉबेरी खाने का मन हो रहा हो तो आप क्या करेंगे? क्योंकि आपको पता है कि आम गर्मी के मौसम में आते हैं, सर्दी के मौसम में नहीं आते हैं। तो अगर हमें सर्दी के मौसम का कोई फल या सब्जी गर्मी के मौसम में खानी है या गर्मी के मौसम की कोई भी सब्जी या फल को हम सर्दी के मौसम में खाना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे? जैसा कि हम जानते हैं कि सूक्ष्म जीव वातावरण में लगभग हर जगह मौजूद होते हैं। यदि इनको उचित परिस्थिति जैसे कि ताप और नमी मिल जाए तो वह बहुत तेज़ी से वृद्धि करते हैं। यानी कि जो सूक्ष्म जीव हैं, जो फल, सब्जियों, हमारे शरीर अलग-अलग जगह पे मिल सकते हैं, ये लगभग हर जगह मौजूद होते हैं और अगर उनको सही तरीके से ताप और नमी मिल जाए तो ये बहुत तेज़ी से बढ़ते जाते हैं। भोजन का संदूषण एक रासायनिक अभिक्रिया है जिससे खाने की वस्तु का रंग, स्वाद सब बदल जाता है। देखो, खाने का संदूषण यानी खाने में बैक्टीरिया या कोई सूक्ष्म जीव जो है उस पर वो अभिक्रिया करता है और ये अभिक्रिया होती है रासायनिक अभिक्रिया। और इसके बाद खाने का जो सामान है उसका रंग, उसका स्वाद, हर चीज़ बदल जाता है, उसकी स्मेल भी बदल जाती है, उसमें बदबू आ जाती है और वह खाने योग्य नहीं रहता है। भोजन को सूक्ष्म जीवों से बचाने के लिए हम निम्नलिखित विधियों का प्रयोग कर सकते हैं। यानी अगर हम चाहते हैं कि हमारे भोजन पे ये सूक्ष्म जीव कम से कम काम करें और हमारा खाना लंबे समय तक सुरक्षित रह सके, तो इसके लिए हम कुछ चीज़ें कर सकते हैं, कुछ विधियां अपना सकते हैं जिनसे हमारा ये भोजन लंबे समय तक चल सकता है, जिससे कि हम पूरा साल हर तरह का फल और सब्जी और उनसे बनी हुई चीज़ों का मज़ा ले सकें। तो अब देखिए कौन-कौन से तरीके हैं वो हम समझते हैं। भोजन को सूक्ष्म जीव से बचाव या खाद्य परिरक्षण के उपाय। तो हम यहाँ पे ये देखेंगे, खाद्य परिरक्षण का मतलब होता है कि भोजन को लंबे समय तक सुरक्षित रख पाना, उसको सूक्ष्म जीवों से बचाना। तो इसके क्या-क्या उपाय हैं? पहला उपाय है रासायनिक उपाय। जीवों और सूक्ष्म जीवों से बचाने के लिए कुछ रसायन मिला देते हैं, जैसे कि सोडियम बेंजोएट है और सोडियम मेटाबाइसल्फाइट है। इन दो अगर हम रसायन को मिला देते हैं तो इसके द्वारा हमारा भोजन परिरक्षित हो जाता है, सुरक्षित हो जाता है और उसको हम बाद के समय के लिए भी रख सकते हैं।
दूसरा तरीका है नमक द्वारा परिरक्षण। जैसे मांस या मछली है, आम को सूखे नमक से ढक देते हैं जिससे कि सूक्ष्म जीवों की वृद्धि नहीं होती है। तो आपने देखा होगा अक्सर आपकी मम्मी जब अचार बनाती हैं तो आम में नमक भी डालती हैं। और सेम ऐसे अगर मांस और मछली को हमें कुछ समय के लिए सुरक्षित रखना होता है तो उसको हम नमक से ढक देते हैं, क्योंकि नमक की उपस्थिति में जो सूक्ष्म जीव हैं वो अच्छे से वृद्धि नहीं कर पाते हैं। और इस तरीके से हमारा मांस, मछली या आम या जिसमें भी हमने नमक डाला है वो सुरक्षित रह जाता है और ख़राब नहीं होता है। ठीक है। तीसरा यहाँ पे जो मेथड बता रखा है वो है चीनी द्वारा परिरक्षण। तो अब देखो हर चीज़ में हम नमक तो डाल नहीं सकते, तो कुछ चीज़ों को हम परिरक्षित करते हैं चीनी के द्वारा। चीनी के प्रयोग से खाद्य पदार्थों की नमी में कमी आती है, क्योंकि हमें पता है सूक्ष्म जीव उचित तापमान और उचित नमी मिलने पर ही काम कर पाते हैं। तो अगर हम नमी को कम कर देते हैं चीनी के द्वारा तो सूक्ष्म जीवों की वृद्धि रुक जाएगी और हमारा खाद्य पदार्थ सुरक्षित रह जाएगा। और ये तरीका अपनाया जाता है जैम में। जैम में नमक डाली जाती है जिससे उसमें नमी कम हो जाती है और सूक्ष्म जीव वृद्धि नहीं कर पाते हैं। ठीक है। अगला तरीका है तेल एवं सिरके के द्वारा। अचार, सब्जी, फल, मांस व मछलियों का परिरक्षण तेल व सिरके द्वारा करते हैं। तो अचार बनाते वक्त भी आपने देखा होगा आपकी मम्मी बहुत सारा उसमें तेल डालती हैं। ये इसलिए ही किया जाता है जिससे कि जो सूक्ष्म जीव हैं यहाँ पे वृद्धि ना कर पाएँ और हमारा अचार, फल, सब्जी, मछली जो भी हम रख रहे हैं वो सुरक्षित रह पाए। ठीक है। अगला है गर्म व ठंडा करना। दूध को उबालते हैं जिससे अनेक सूक्ष्म जीव नष्ट हो जाते हैं। तो हमें पता है कि अगर हम दूध को नहीं उबालेंगे तो हमारा दूध खराब हो जाता है। तो दूध को उबाल कर सूक्ष्म जीवों को हम नष्ट करते हैं जिससे हमारा दूध सुरक्षित रह जाता है। इसी प्रकार भोजन को फ्रिज में रखते हैं क्योंकि कम ताप सूक्ष्म जीवों की वृद्धि को रोकता है। तो अगर हम भोजन को फ्रिज में रख देते हैं और फ्रिज का तापमान क्योंकि काफ़ी कम होता है और कम तापमान में सूक्ष्म जीव अच्छे से वृद्धि नहीं कर पाते हैं और इस तरीके से हम गर्म और ठंडा करके भी चीज़ों को सुरक्षित रख सकते हैं। इसके बाद देखिए एक प्रक्रिया है जिसको हम कहते हैं पाश्चुरीकरण। दूध को 70 डिग्री सेंटीग्रेड पर 15 से 30 सेकंड के लिए गर्म करते हैं, फिर एकाएक ठंडा कर देते हैं और उसको थैलियों में भर लेते हैं। ऐसा करने से सूक्ष्म जीव की वृद्धि रुक जाती है और इस प्रक्रिया को पाश्चरीकरण कहते हैं। तो पाश्चुरीकरण करने के द्वारा हम क्या करते हैं कि दूध को सूक्ष्म जीवों से सुरक्षित रखते हैं। हम एक बार दूध को 70 डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म करते हैं 15 से 30 सेकंड के लिए और उसके बाद तुरंत इसको ठंडा कर देते हैं और थैलियों में भर देते हैं। इस तरीके से जो हमें दूध मिलता है वो पाश्चरी पाश्चरीकृत दूध होता है और इसको हम बिना उबाले भी पी सकते हैं। और इसकी खोज करी थी लुई पाश्चर ने, ठीक है।
और हम इसको बिना उबाले भी पी सकते हैं क्योंकि इसमें सूक्ष्म जीव नहीं होते हैं। लेकिन फिर भी एक बार जब हम थैली को लेकर आते हैं हमारे घर तो हमें उसको उबाल लेना चाहिए दूध को, ठीक है। अब पाश्चरीकृत दूध आपको अगर समझना है तो अगर आप पैकेट लेकर आते हैं दूध का तो उसमें देखिए कहीं ना कहीं पाश्चराइज्ड मिल्क ज़रूर लिखा होता है या हिंदी में पाश्चरीकृत दूध लिखा हुआ होगा, ठीक है। अब इसके बाद देखिए अगला है यहाँ पे भंडारण एवं पैकिंग। मेवे तथा सब्जियों को वायुरोधी सील किए गए पैकेट में रखा जाता है जिससे सूक्ष्म जीवों से सुरक्षा होती है। तो हम फिर से देखो जानते हैं कि सूक्ष्म जीव नमी में बहुत ज़्यादा जल्दी से उत्पन्न होने लग जाते हैं, फैलने लग जाते हैं। तो हम अपनी जो सब्जियां हैं या मेवे हैं इसको अगर एक ऐसे सील करके रखते हैं जिससे वहाँ पे नमी ना पहुँच पाए तो सूक्ष्म जीव वृद्धि नहीं कर पाएंगे और इस तरीके से जो हमारा सब्जियां या मेवे हैं वो सुरक्षित रह पाएंगे, ठीक है। अब इसके आधार पर हमें कुछ प्रश्नों के उत्तर देने हैं। पहला प्रश्न है कि किन्हीं दो रासायनिक परिरक्षक के नाम बताओ। तो हमने ऊपर पढ़े थे, तो दो रासायनिक परिरक्षक कौन-कौन से हैं? पहला है सोडियम बेंजोएट और दूसरा है सोडियम मेटाबाइसल्फाइट। तो आप इन दोनों के नाम लिख सकते हैं पहले प्रश्न के उत्तर में, ठीक है। दूसरा प्रश्न है खाद्य परिरक्षण के कोई चार तरीके बताइए। तो यहाँ पे हमने देखो कई सारे तरीके पढ़े हैं, एक दो तीन चार पाँच। इन पांच में से कोई भी चार तरीके आप क्वेश्चन नंबर टू के आंसर में लिख सकते हैं। तीसरा प्रश्न है कि अचार में अधिक तेल व नमक क्यों डाला जाता है? और चौथा प्रश्न है कि आम से बनने वाली किन्हीं चार चीज़ों के नाम बताओ जिनका हम परिरक्षण कर सकते हैं। तो चलिए तीसरे और चौथे प्रश्न का उत्तर हम ढूंढते हैं। तो देखिए तीसरे प्रश्न का उत्तर है कि अचार में तेल व नमक इसलिए डाला जाता है जिससे अचार को लंबे समय तक बचाया जा सके या फिर इसको आप रख सकते हैं कि परिरक्षित रखा जा सके, परिरक्षित परिरक्षित किया जा सके, किया जा सके, ठीक है। तो ये तो हो गया तीसरे प्रश्न का उत्तर, आप यहाँ से यहाँ तक भी लिख सकते हैं। इसके बाद हम देखते हैं चौथा प्रश्न। देखिए चौथे प्रश्न में हमें बताना था कि अचा आम से बनी हुई चार ऐसी चीज़ें जिनको हम परिरक्षित कर सकते हैं। तो उनमें पहला है अचार, जिसको हम लंबे समय तक खा सकते हैं। दूसरा है आम की आइसक्रीम, तीसरा है चीज़ केक, आम का चीज़ केक, और उसके बाद है आम पापड़। तो इन सारी चीज़ें हैं जो आम से बनी हुई हैं और इसको हम लंबे समय तक परिरक्षित कर सकते हैं। तो ये थी आज की हमारी Science की worksheet. I hope ये worksheet आप सभी को बहुत अच्छे से समझ में आ चुकी होगी। Thank you.